हे गाइस, इस पर्टिकुलर Video में हम गुड टिल ट्रिगर यानी GTT order को इस्तेमाल करके Options Trading FNO trading करेंगे। Guys, good till trigger order को इस्तेमाल करके आप अपना ऑर्डर को एक साल तक पेंडिंग में रख सकते हो जब तक वो ट्रिगर ना हो जाए। जैसे कि मान लो यहाँ पे मैं एक स्टॉक को ऐड कर रहा हूँ इन्फोसिस, एंड इनको अगर मुझे बाई करना है, एक क्वांटिटी डाल के यहाँ पे प्राइस लिमिट प्राइस डाल देता हूँ कि वन फोर टू वन चल रहा है, मुझे वन फोर वन जीरो पे बाई करना है, तो ये ऑर्डर हम प्लेस कर देते हैं। लेकिन ये जो ऑर्डर है ये कब तक वैलिड रहेगा? ये वैलिड रहेगा क्लोजिंग तक, यानी दो बज के सेवेंटीन मिनट है, तीन बज के थर्टी मिनट तक ये ऑर्डर वैलिड रहेगा। उसके बाद ये ब्रोकर कैंसिल कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं सिस्टम। ओके, अभी मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूँ। लेकिन GTT order को इस्तेमाल करके आप एक साल तक ये ऑर्डर को पेंडिंग में रख सकते हो। तो कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, यहाँ पे थ्री डॉट्स में जाना है and create GTT and then buy single. यहाँ पे मान लो वन फोर जीरो पे मुझे बाई करना है एंड यहाँ पे प्राइस वन थ्री नाइन फाइव, पांच पॉइंट का गैप देके यहाँ पे मैंने क्वांटिटी भर दिया, दो क्वांटिटी। इसका मतलब क्या है, जब प्राइस फोर्टीन हंड्रेड को टच करेगा तो अब ये ऑर्डर हो जाएगा एग्जीक्यूट। उस टाइम आपके अकाउंट में बैलेंस होना चाहिए। और इसका जो वैलिडिटी है ये देखो टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव टेंथ में, यानी एक साल तक ये ऑर्डर आपके सिस्टम में पड़ा रहेगा। जैसे ही एग्जीक्यूट होंगे आपको पीएनएल में उसका प्रॉफिट एंड लॉस दिखेगा। अगर आप चाहते हैं कि अभी तो मुझे नहीं बाई करना है इन्फोसिस को, अभी एक प्राइस यहाँ पे मेंशन करके आप एक साल तक ये ऑर्डर को प्लेस करके रख सकते हो। चलो यहाँ पे मैं प्लेस कर देता हूँ। ये जो पोजीशन है ये बेसिकली मैं यहाँ पे GTT order को प्लेस करके देख रहा था, तो दर्शकों इसको आप इग्नोर कीजिए। अभी जो मैंने ऑर्डर प्लेस किया GTT order, उनको देखने के लिए ऑर्डर सेक्शन में जाइए एंड then GTT, और ये देखिए इन्फोसिस का GTT order अभी एक्टिव है। अगर आपको कुछ मॉडिफाई करना है तो यहाँ पे जाके आप मॉडिफाई भी कर सकते हो, प्राइस चेंज कर सकते हो, क्वांटिटी चेंज कर सकते हो, राइट। अभी मुझे क्या करना है, जस्ट यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ एंड then अब हम करेंगे FNO trading. Future and option में कैसे होता है। और वन मोर धमाका ऑफर, अभी आप Zerodha में बिल्कुल फ्री में अकाउंट ओपन कर सकते हो अगर आपका एज बिलो ट्वेंटी फाइव है। अकाउंट ओपन करने के बाद एक ट्रेड कीजिए एंड then इस नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए। और उसके बाद ये जो दोनों कोर्सेज है हमारे तरफ से, ये दोनों कोर्सेज आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा विदाउट पेइंग एनी कॉस्ट। आप इनकी एक्सेस प्राप्त कर सकते हो। ये तो कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। GTT order के थ्रू हम ऑर्डर को प्लेस करके पेंडिंग में रख सकते हैं जब तक वो ट्रिगर ना हो। इसका वैलिडिटी मैक्सिमम एक साल तक। लेकिन FNO trading में जो हमारे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उनका एक्सपायरी डेट होते हैं, तो एक्सपायरी डेट के बियॉन्ड तो हम और पेंडिंग ऑर्डर नहीं रख सकते ना। तो यहाँ पे जो मैक्सिमम डेट होगा वो होगा एक्सपायरी। जैसे अभी मान लो यहाँ पे मैं सेंसेक्स को ऐड कर रहा हूँ, सेंसेक्स प्राइस चल रहा है seventy two thousand five hundred fifty और आज है सेंसेक्स का एक्सपायरी। सो सेवेंटी टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एक मैंने कॉल ले लिया। तो इनको अगर बाई करना है तो सिंपल लिमिट ऑर्डर को इस्तेमाल करके मैं बाई कर सकता हूँ। अगर मुझे ट्वेंटी फाइव में बाई करना है, क्योंकि इसका तो आज ही एक्सपायरी है, चाहे आप GTT order इस्तेमाल करो, यहाँ पे एक साल तक तो दिख रहा है, लेकिन ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये तो आज ही एक्सपायर होने वाला है। दैट्स वाई कोई मतलब नहीं है GTT order को अभी इस्तेमाल करना। नेक्स्ट जो एक्सपायरी है उनको आप इस्तेमाल कर सकते हो। या फिर मान लो अभी निफ्टी का मान लेते हैं, निफ्टी का प्राइस क्या चल रहा है twenty two thousand twenty seven, twenty two thousand 100 का कॉल, इसका एक्सपायरी कब है? सिक्सटीन मई। तो 16 मई तक ये ऑर्डर को हम प्लेस करके रख सकते हैं। आज है टेंथ में, तो ये जो फाइव डेज है, ये फाइव डेज के लिए आप एक ऑर्डर प्लेस करके रख सकते हो। आपको लग रहा है कि अभी मैं बाई नहीं करूंगा इस ऑप्शन को, ये थोड़ा अगर नीचे आते हैं तो अब मैं यहाँ पे परचेस कर सकता हूँ 75 के आसपास, तो ऑर्डर आप प्लेस करके रख सकते हो। ओके, उससे पहले आप FNO ट्रेडिंग में भी आप ऑर्डर प्लेस करके रख सकते हो। जैसे कि निफ्टी में फ्यूचर अभी क्या चल रहा है, 22,100 में का प्राइस चल रहा है। आप चाहते हैं कि नहीं 22,000 जब आएगा तब मैं यहाँ पे परचेस करूंगा, तो उनके लिए क्या है ना, आप अगर यहाँ पे लिमिट ऑर्डर लगाओगे तो आज ही इसका वैलिडिटी रहेगा, उसके बाद ब्रोकर रिजेक्ट कर देता है, कैंसिल कर देता है। लेकिन यहाँ पे मैं क्रिएट GTT order प्लेस करता हूँ एंड मुझे अभी बाय करना है 22,010 में और प्राइस दे देते हैं 22,000। जितना क्वांटिटी आपको लेना है उतना क्वांटिटी आप भर के यहाँ पे कर दो प्लेस, तो यहाँ पे हो जाएगा ऑर्डर प्लेस्ड और GTT order सेक्शन में आपको एक्टिव दिखेगा। अगर आपको मॉडिफाई करना है मॉडिफाई कर सकते हो, अगर आपको कैंसिल करना है आके कैंसिल भी कर सकते हो। लेकिन वैलिड कब तक रहेगा, मई मंथ का लास्ट थर्सडे कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो जाते हैं तब तक ये वैलिड रहेगा, उसके बाद ये रिजेक्ट हो जाते हैं, आप भी आके कैंसिल कर दीजिएगा। ओके, तो अभी मैं यहाँ पे कर देता हूँ कैंसिल। अभी यहाँ पे निफ्टी में पर एक ऑर्डर एग्जीक्यूट करके देखते हैं। निफ्टी में हमें ट्रेड नहीं लिया है, पोजीशंस में आप देख सकते हो। तो निफ्टी में ये ट्रेड लेते हैं, 16 मई तक ये ऑर्डर वैलिड रहेगा। यानी आज अगर मैं ऑर्डर प्लेस करूं और एग्जीक्यूट ना हो कोई बात नहीं, नेक्स्ट डे भी एग्जीक्यूट करा सकता हूं GTT order के थ्रू। तो यहाँ पे जाऊंगा and create GTT and then buy करना है। ऐसा नहीं है कि मैं लोअर प्राइस में ही देना होगा, अपर प्राइस में भी आप ट्रिगर प्राइस डाल के रख सकते हो। अगर 119 चल रहा है, मैं बाई करना चाहता हूं, जब ये 125 आएगा या वन टू हंड्रेड जब जाएगा तब मैं परचेस करना चाहूंगा। आप इंडेक्स के साथ एनालाइज करके यहाँ पे एक प्राइस डिफाइन किया कि जब ये 200 जाएगा तो मैं परचेस करूंगा 200 and trigger price and 205, okay, तब मैं परचेस करूंगा। इस तरह भी आप प्लेस करके रख सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं अपर प्राइस में भी GTT order के थ्रू ऑर्डर प्लेस करके रख सकते हो। ओके, चलो मैं अभी यहाँ पे 119, 118 ये मैंने दे दिया 25 क्वांटिटी। अब करते हैं प्लेस। जब ये एग्जीक्यूट होगा तब तो आपके पास बैलेंस होना चाहिए। सो 119 ऑलरेडी हिट कर चुके हैं, तो एग्जीक्यूट क्यों नहीं हुआ? देखिए 118 एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए था। चलो यहाँ पे एग्जीक्यूट होने के लिए कितना अमाउंट चाहिए, 119 मल्टीप्लाई 25 यानी 2975 अमाउंट हमारे अकाउंट में होना चाहिए। जब ये ट्रिगर करेगा प्राइस को होना चाहिए। देखिए ऑलरेडी थ्री के है। सो यहाँ पे मैं पोजीशंस में देख सकते हो एग्जीक्यूट नहीं हुआ है निफ्टी। फिर जाके मैं डिटेल्स में चेक करूंगा क्यों नहीं हुआ है। ओहो, यहाँ पे N F O is disabled, मैंने यहाँ पे डिसेबल कर दिया था प्रीवियस डे एक वीडियोस बनाने के लिए, कंसोल में जाके किल स्विच दबा दिए थे, तो दैट्स वाई ये डिसेबल है, इनको एनेबल करना पड़ेगा। एनेबल करके आसानी से आप इनको एग्जीक्यूट कर पाओगे। ओके, मान लीजिए आपने ले लिया है एंट्री, अब आप स्टॉप लॉस प्लेस करना चाहते हैं तो कैसे करें? प्लेस करने के लिए आप अगर यहाँ पे सिंपल स्टॉप लॉस ऑर्डर जाके स्टॉप लॉस ऑर्डर आप प्लेस करोगे यहाँ पे S L M and S L, तो ये ऑर्डर वैलिड कब तक रहेगा? आज दिन तक रहेगा। लेकिन आप अगर GTT order के थ्रू प्लेस करोगे तो 16 मई तक वैलिड रहेगा। कैसे? तो चलो यहाँ पे मैं प्लेस करके दिखाता हूँ, create GTT and OCO, okay, one cancel आधा, इनको मैं सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे सेल की सिलेक्ट करना है क्योंकि ले चुका हूँ एंट्री। ओके, अब आप यहाँ पे stop loss price and target price mention कर सकते हैं। मान लो आपने 119 पे लिया है एंट्री, जो प्राइस हमने डाला था, तो स्टॉप लॉस क्या होगा, यहाँ पे मान लो ट्रिगर प्राइस 105 एंड 103, जैसे ये 105 को टच करेगा तब हम लॉस बुक करके एग्जिट हो जाएंगे। एंड टारगेट दे देते हैं 160, ओके, एंड प्राइस 163। जैसे ही वन लेग ट्रिगर होगा स्टॉप लॉस या टारगेट, तो अनदर जो लेग है वो कैंसिल हो जाएगा, वन कैंसिल आता है, राइट। जो भी एक हिट होगा अनदर कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे हम क्लिक करके प्लेस करके रख सकते हैं, कब तक, 16 मई तक, क्योंकि ये जो कॉन्ट्रैक्ट है 16 मई तक इसका एक्सपायरी है। ओके, तो बहुत ही यूजफुल टूल है, लेकिन इसका एक डिसएडवांटेज है, ये है कि अगर मान लो 105 में आपने स्टॉप लॉस रखा और नेक्स्ट डे ओपन हो रहा है 95 में, तो क्या होगा, ये प्राइस में एग्जीक्यूट नहीं होंगे, तो आपको मैनुअली एग्जीक्यूट करना होगा। ये चीजें आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है गैप अप गैप डाउन हो जाते हैं, तो ऐसा हो सकते हैं, इसलिए आपको ट्रैक करना भी जरूरी है। आई होप आप समझ गए होंगे कैसे आप GTT order को इस्तेमाल कर सकते हो Zerodha में। So thank you, thanks for watching. कुछ भी क्वेरीज है feel free to ask on comment section. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पर।